प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल StudyWithPradeep पे। ब्रेकिंग न्यूज में हम आपको बताने चल रहे हैं 10 जून 2021 को परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया गया। एग्जाम कैलेंडर जिसे आप कहते हैं, यूपीपीएससी की लेटेस्ट न्यूज ये है कि आपका एग्जाम कैलेंडर 10 जून को जारी कर दिया गया है। इसमें बड़ी परीक्षाओं के बारे में चर्चा की गई, जैसे कि सभी परीक्षाएं जितनी भी 9 महीने के अंदर आयोग करवाने वाला, उन सभी नौ परीक्षाओं, 9 महीने के अंदर होने वाली परीक्षाओं का कार्यक्रम जारी किया गया है। एक एक करके सारी रिपोर्ट को देखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। जितनी बातें अभी तक मैंने आपको एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट बताई थी, एक दो को छोड़ करके लगभग 98% एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट आपकी सही निकली है। तो इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक एक करके समझने का प्रयास करते हैं। एग्जाम कैलेंडर की नोटिस नीचे लगी हुई है, उसे भी देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए नोटिस लगी हुई, इसको एक एक करके मैं दिखाऊं उसके पहले मैं बता दूं कि UPPCS, RO ARO और Gic और यूपीपीटी एग्जाम के लिए सुपर ऑब्जेक्टिव नामक सीरीज चलाई जा रही है। सुपर ऑब्जेक्टिव में हिस्ट्री की क्लासेस हम लोग कर रहे हैं। मौर्य काल तक पहुंच गए थे, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आगे भी हम लोग चल रहे हैं। मौर्य काल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो चुके हैं, उसके आगे बढ़ना है। तो यदि आप इस ऑब्जेक्टिव सीरीज को नहीं देखते हैं तो प्रत्येक दिन देखा करें। एग्जाम में जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यानी रिपीटेड क्वेश्चन और रिलेटेड क्वेश्चन है, उन सभी को यहाँ पे कवर कराया जाता है और आने वाले एग्जाम में आपको बहुत बेनिफिट होने वाली है। 8 सीरीज जो घटना चक्र की आती है और परीक्षा वाणी की आती है, उन सभी सीरीज को हम लोग एक एक करके कंप्लीट करने वाले हैं, जिससे आने वाला कोई भी एग्जाम आपका छूटे ना। तो यदि आप नहीं देखते हैं तो जरूर देखा करिए। चलिए देखते हैं क्या है इंपॉर्टेंट डेट, यहाँ पे इसको एक एक करके समझ लेते हैं। सबसे पहले जो पेपर होने वाला, तो मैं आपको बता दूं, यहाँ देखिए, सर्वसाधारण को एतद् द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञप्ति चार चौदह मिस ई वन दो हज़ार दो हज़ार एक टी सी दिनांक पंद्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस द्वारा वर्ष 2021 में आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं का वार्षिक कैलेंडर जारी किया गया था। कोविड नाइन्टीन के कारण मार्च के उपरांत आयोजित की जाने वाली परीक्षाएं प्रभावित हुई हैं, अतः संशोधित कैलेंडर इस प्रकार से जारी किया जा रहा है या निम्नवत है। ठीक है, चलिए, यूनानी चिकित्सा अधिकारी स्क्रीनिंग परीक्षा है 25 जुलाई को। क्या भाई, यानी जुलाई से ही आयोग एक्शन में है। 25 जुलाई को यूनानी चिकित्सा अधिकारी स्क्रीनिंग परीक्षा है 25 जुलाई को। सम्मिलित राज्य कृषि सेवा प्रारंभिक परीक्षा, जैसा कि आप जानते हैं, मैंने कल आपको बताया था कि इसमें बहत्तर हजार से प्लस लड़के हैं। इसमें सम्मिलित राज्य कृषि सेवा वाले में पहले या पीसीएस इसका पेपर खुद कराता था, पीसीएस के अंतर्गत इसके पद आते थे, इस बार इसको सेपरेट किया गया है। तो सम्मिलित राज्य कृषि सेवा प्रारंभिक परीक्षा एक आठ एक अगस्त को होने वाली है। ठीक है, प्रवक्ता पुरुष महिला राजकीय इंटर कॉलेज, मैंने आपसे बताया था कि सितंबर में इसका पेपर होगा। देखिए यहाँ पे एकदम एग्जैक्ट सितंबर में आया था, मैंने 15 तारीख के इर्द गिर्द बताया था और 19 तारीख है। अब इतना तो आगे पीछे हो ही सकता। मैंने कहा था 15 तारीख के इर्द गिर्द, 15 सितंबर के इर्द गिर्द आपका पेपर होगा और 19 सितंबर को आपका पेपर है। प्रवक्ता राजकीय इंटर कॉलेज महिला प्रारंभिक परीक्षा कब है आपका, तो ये आपका यहाँ पे डेट घोषित कर दी गई। डेट आप देख पा रहे होंगे, जिसके लिए हमने ज़्यादा फोकस किया था पीसीएस, Ro ARO और खास करके हमने फोकस किया था आपका प्रवक्ता के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे प्रवक्ता का कब है, सितंबर में नौ कब है, उन्नीस सितंबर को। आगे बढ़ गया, स्टाफ नर्स महिला प्रारंभिक परीक्षा 2021 तीन दस, तीन दस मतलब अक्टूबर में, तीन अक्टूबर को है। सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा प्रारंभिक परीक्षा तथा वन सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा आपका चौबीस दस को, चौबीस अक्टूबर को पेपर आपका गया, पीसीएस का पेपर चौबीस अक्टूबर को। और इसमें मैंने आपसे बताया था पंद्रह जो है आपका पंद्रह सितंबर से लेकर के तीस सितंबर के बीच में होगा। हालांकि ये थोड़ा सा ज़्यादा आगे बढ़ गया, चौबीस अक्टूबर को चला गया, ठीक है। संभागीय निरीक्षक प्राविधिक परीक्षा जो है इक्कीस से लेकर के कब तक होगी, इक्कीस, इक्कीस में इक्कीस ग्यारह यानी इक्कीस नवंबर को। सम्मिलित राज्य कृषि सेवा मुख्य परीक्षा, सम्मिलित राज्य कृषि सेवा मुख्य परीक्षा, देखिए यहाँ पे प्रारंभिक परीक्षा हो रही है आपकी और उसके बाद यहाँ पे मुख्य परीक्षा की भी बात हो रही है। छब्बीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से शुरू होगी, छब्बीस नवंबर से शुरू होगी प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा। उसके बाद समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी समान चयन विशेष परीक्षा। इस बा-, इस वीडियो को लेकर के तो बहुत बुद्धिजीवी लोग बहुत सारे उल्टी पलटी बात कहते हैं। मैंने आपसे चार दिसंबर बताया था, जी हाँ मैंने आपसे चार दिसंबर बताया था। स्पेशली मैंने Ro Aro के लिए ही डेट बताई थी। मैंने कहा था चार दिसंबर को पेपर हो सकता। हालांकि बहुत सारे लोगों को दबाव डालने के बाद उन्होंने कहा कि आप गलत बता रहे हैं, गलत बता रहे हैं। लगभग पचासों कमेंट आए थे, जो है whatsapp से मिला करके ट्विटर तक पचासों कमेंट आए थे। जिसके बाद मैंने उनसे कहा अच्छा चलिए आप कहते थे हम नवंबर कर देते हैं इसको, लेकिन देखिए आज पाँच बारह दो हज़ार इक्कीस आप फिर देख सकते हैं अपने हिसाब से मैंने चार दिसंबर बताया था और ये पाँच दिसंबर, एक दिन का अंतर है खाली। और उन्होंने दबाव डाल पचासों बेफालतू के कमेंट आए थे उल्टे पलटे, कितने तो केस भी करने की धमकी दे रहे थे। यहाँ पर देखिए मैंने आपसे चार दिसंबर बताया था और बारह दिसंबर है, ए, पाँच दिसंबर है। अब आप खुद सोच लीजिए कि कितना एग्जैक्ट था। चार दिसंबर पाँच दिसंबर, एक दिन का अंतर तो हो ही सकता अगर कोई एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट बता रहा तो। उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं, प्रवक्ता पुरुष महिला राजकीय इंटर कॉलेज मुख्य परीक्षा, ये अपने उसी डेट पे फिर रिटर्न लेकर के चले गए। दिसंबर में मुख्य परीक्षा थी और दिसंबर में ही मुख्य परीक्षा को फिर लेकर चले गए। ये आपके लिए थोड़ा सा खतरनाक हो गया, चूंकि प्रारंभिक परीक्षा के बाद आपको पास अब दो महीने का ही समय मिलता है जिसमें आपको मुख्य परीक्षा की तैयारी करना है। ये आपके लिए थोड़ा सा कठिन हो गया यहाँ पे कि राजकीय इंटर कॉलेज की प्रारंभिक परीक्षा के बाद आपके पास मुख्य परीक्षा के लिए महज दो से तीन महीने का समय मिलता है, जो कि पहले छः महीने का समय मिल रहा था। तो ये आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया, चूँकि जून में पेपर होने के बाद फिर दिसंबर में आपको मुख्य परीक्षा का मौका मिलता था, लेकिन यहाँ पे इस बार जो है उसी डेट पे कराने की बात चल रही, बा उन्नीस दिसंबर की बात की जा रही है।
उसके बाद प्रधानाचार्य श्रेणी, उप श्रेणी, उप प्रधानाचार्य सहायक निर्देशक की स्क्रीनिंग परीक्षा नौ एक को होगी, ठीक 9 जनवरी 2022 को। सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा 28 से शुरू होने वाली है, 28 जनवरी से, मतलब एक अट्ठाईस जनवरी 2022 से। सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी मुख्य परीक्षा 7 मार्च से शुरू होगी, ठीक। प्रवक्ता राजकीय डिग्री कॉलेज स्क्रीनिंग परीक्षा 3/4/2022 से शुरू होगी और समीक्षा अधिकारी समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा आपकी शुरू होगी। कहाँ से शुरू होगी जल्दी से आप बता दीजिए। समीक्षा अधिकारी की मुख्य परीक्षा आपसे कहाँ शुरू होने वाले है? दस चार यानी दस अप्रैल से मुख्य परीक्षा इसकी शुरू होने वाली है। विशेष परिस्थितियों में तिथियों को टाला जा सकता है, यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा गया है। ये है आपकी बड़ी जानकारी जो यूपीपीएससी आयोग से निकल करके आ रही है। मैं आपसे कहूँगा Gic ऑब्जेक्टिव सीरीज जरूर किया करें, खास करके Gic के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Gic जीएस के जो 40 क्वेश्चन आने वाले हैं वो 40 क्वेश्चन इसमें से मैं आपसे वादा कर सकता हूँ 35 क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो जरूर देखा करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय हिंद।